तुम बात को बढ़ा रही हो आयान के साथ मुझे कंपेर बिलकुल मत करना और यह क्या कर रही हो तू कल जो तुमने मुझे आउनलाइन खरीद कर दिया था न ये लोग इसके पैसे क्या सोच रहे हो दो चार गिफ्ट करीद के मुझे खरीद लिया मैं क्या तुम्हारी गुलाम हूँ और तुम्हारी हिम्मत के ऐसे हुई अयान को गाली देने की अच्छा किया है गाली दी है जरुवत पड़ी तो फिर दूँगा तुमने मुझे लात मारी मैं ती चिले सरफ लाथ ही मारे, कोई और होता ना? और तुमने मुझे धक्का नहीं मारा? आज सुभा तुमारे टीशट भीगी थी, उस तजे से तुमने मुझे बत्तमीजी नहीं की धक्का नहीं मारूगा तो क्या करूगा? बार-बार गिरा कर मेरी पूरी टीशट गिली कर दी, तुम क्या ऑटिस्टिक हो? माइंड या लैंविज, मिस्टर बानरी, ऑटिसम इस डिजीज, यू हम नो राइट टो डिमें दे, डोंट यू हम एने रिस्पेक्ट फोर रैनिबडी? ओ, तुम मुझे गलत मत समझो, मैंने, मैंने बिना जाने तुम्हारा बहुत अपमान किया है, असल में सुब्रो के साथ रहते रहते मैं लड़कों के मामले में बहुत ही स्केप्टिकल हो गई थी, सोचती थी, कोई लड़का मेरी रिस्पेक्ट नहीं कर सकता है, असल में रिलेशन्शिप में प्यार कम हो तो चलता है, पर रिस्पेक्ट कम हो तो नहीं चलता, तुम जब कल वहाँ सो रहे थे, तो मुझे बहुत बुरा लग रहा था, मुझे नीम नहीं आ रहे थी, मन कर रहा था कि उठका तुम्हें आवास दूं, यहां अपने पास बुला लूं, पर नहीं कर पाई, इसलिए कैमेरे निकाल कर तुम्हारी कुछ तस्वीरे खीच ली, तुम्हें पता है, सोते समय तुम बिल्कुल बच्चों की तरह लगते हो, तुम पता है, तुम बहुत अच्छा गाना गाती हो, सच में, तु फेलो, क्या लूं, यू नो नाथिंग, जॉन स्नो, यू नो नाथिंग, प्रेमी का जब रो रही होती है, तो उच्छत है के प्रेमी, उसके आसू, अपने ओष्ट में भर ले, ओष्ट का मतलब जानते हो, ये है ओष्ट और ये है अधर क्या ओष्ट रहू एष्ट की तो क्या बाता,क्या ले जाथिंग नाथिंग, तो क्या बातार ऩर्फर o नाथिंग! क्याश बच्ट थाहित? एष्ट अवगeln